नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, कल मैंने आप सभी के साथ एक स्ट्रेटजी शेयर करी थी निफ्टी को लेकर एंड वीडियो बनाई थी कि बाजार में आखिरी घंटे में गिरावट क्यों आई, जहां पे मैंने आप सभी से क्लियरली कहा कि ये इस गिरावट के पीछे का रीजन आप मुझसे पूछो या कहीं भी ढूंढोगे या गूगल करोगे आपको नहीं मिलने वाला है। बट ये मार्केट जो गिरी है उसके पीछे का कुछ अगर आप ढूंढोगे तो कुछ ना कुछ तो आपको पॉइंट्स मिल ही जाएंगे, बट अगर पर्टिकुलर रीजन ढूंढोगे तो नहीं मिलेगा। इसीलिए ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है एंड ये वॉलेटिलिटी आपको इसी तरीके से देखने को मिल सकती है। आज रात कहीं ना कहीं आपको कमेंट्री भी देखने को मिलेगी तो अमेरिका से जेरोम पॉवेल साहब की। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मार्केट कहीं ना कहीं जिसके ऊपर कहीं ना कहीं रिएक्ट करता हुआ दिख रहा है। लेकिन ऐसे में मैं बात करूंगा एक पूरे सेक्टर के बारे में जहां पे अच्छी तेजी है एंड आज मार्केट में लीड करता हुआ दिख रहा है वो सेक्टर क्यों दिख रहा है, क्या यहाँ खरीदना चाहिए, इसी के बारे में आज आप सभी के साथ आज के इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को आगे बढ़ाता हूं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मार्केट से रिलेटेड हर एक न्यूज आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड गाइस, ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज इसको लाइक कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। आपकी कोई क्वेरी हो किसी स्टॉक से रिलेटेड तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं उस पर या तो वीडियो बनाऊंगा या फिर नेक्स्ट वीडियो में आपका टॉपिक डिस्कस करूंगा। दोस्तों, हम बात करें Metal Stocks के बारे में। आज Metal Stocks देखेंगे तो आपको लीड करते हुए दिख रहे हैं। कल भी मैंने आपसे कहा था कि जो आपको बाइंग करनी चाहिए वो IT stocks में करनी चाहिए, जहां पे दो दिन से कंटिन्यू बिकवाली हो रही है। एंड सेकंड गेनिंग जो सेक्टर है वो कहीं ना कहीं आज पीएसयू बैंक्स है एंड थर्ड IT sector ही है। लेकिन बात करूंगा Metal Stocks के बारे में, लगभग दो परसेंट की मेटल इंडेक्स में तेजी देखने को मिल रही है। जिन स्टॉक्स के बारे में मैक्सिमम बात करता हूं उन्हीं के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। Tata steel one hundred eight, Vedanta two seventy two and next Hindalco के ऊपर मैं काफी बात करता हूं तो वो भी लगभग फोर फोर्टी टू पे आता हुआ दिख रहा है, दो परसेंट की शानदार तेजी है। टाटा स्टील में मैं करेक्शन का वेट कर रहा था लेकिन नहीं आई है, वन हंड्रेड फाइव तक के लोअर सी लोअर लेवल्स दिखे, उससे नीचे नहीं गया स्टॉक। लेकिन मैं अभी भी थोड़ा वेट करने की कोशिश करूंगा या फिर वन हंड्रेड टेन के दोबारा ऊपर निकले तो दोबारा हम लोग बाय करा सकते हैं, लेकिन अभी मैं वेट करना चाहूंगा टाटा स्टील में। लेकिन दोस्तों, इस बीच में जो खबर आई है पहले उसको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि क्यों आई है ये तेजी, इसके बारे में बताता हूं मैं आप सभी को। कल के सेशन में अमेरिका में स्टील इंडेक्स में काफी अच्छी तेजी देखने को मिली। इनफैक्ट स्टील इंडेक्स को मैं साइड करता हूं, पूरे मेटल काउंटर्स की बात करता हूं, तो मेटल इंडेक्स में काफी अच्छी तेजी देखने को मिली है एंड Metal Stocks काफी तेज भागते हुए भी दिखे हैं। सेम टू सेम अगर मैं आपको एक और इसके रीजन दूं तो वो है कि चाइना से जो स्टिमुलस अनाउंस होने वाला है या होने वाला था, आप कह सकते हैं कि जो खबर आई थी उस दिन स्टॉक्स में काफी तूफानी तेजी थी, मैंने शेयर भी करी थी आप सभी के साथ। एंड ये स्टिमुलस काफी बड़ा है दोस्तों, इससे क्या हुआ कि डिमांड की कमी जो है वो कहीं ना कहीं भरपूर बराबर हो सकती है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा मतलब जो सारी चीज़ें दिक्कतें थी चाइना की तरफ से Metal Stocks के लिए, क्योंकि आपको पता है सबसे ज़्यादा मेन मैटर करता है चाइना मेटल्स के लिए, वो सारी प्रॉब्लम्स दूर हो सकती हैं। और इसी के बारे में, स्टिमुलस के बारे में चाइना विचार कर रहा है, यानी कि जल्दी ला सकता है। तो इसी की होप में Metal Stocks में आपको कल के सेशन में अच्छी तेजी आती हुई दिखी है अमेरिका में एंड आज फॉलोड बाय इन इंडिया। अब स्टॉक्स के बारे में बात करें कि कहां पे आपको ध्यान रखना चाहिए, इसके बारे में बताता हूं। सबसे पहले मैं बात करूंगा अपने फेवरेट काउंटर Tata Steel के बारे में। तो Tata Steel पे मैं कंटिन्यू आप सभी के साथ वीडियो शेयर करता रहता हूं, बट मैं आपसे कहूंगा अगर आपके पास पोजीशन है बहुत अच्छी बात है, आप अभी भी बने रह सकते हैं, लेकिन नहीं है तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए, 110 के ऊपर दोबारा निकले तब खरीदारी करने की सोचें। अदरवाइज अगर आपके पास पोजीशन है तो अभी जो लो लगाया है स्टॉक ने 105 का, उसी स्टॉप लॉस के साथ बने रहें। लेकिन मुझे लगता है अगर आप एक निवेशक है लंबे समय के लिए खरीदना चाहते हैं थोड़ा सा वेट कर लीजिए। अगर आपको 100 के पास मिल जाए स्टॉक तो वो लेवल्स बहुत अच्छे हो जाएंगे एंड ऊपर में 120, 125, 130 है, ये टारगेट्स आपके लिए इजीली आ सकते हैं अगले 12 महीने के अंदर अंदर, बहुत ही ईजिली। इसीलिए थोड़ा सा डिप का मैं वेट करना चाहूंगा। बाकी स्टॉक का चार्ट अभी भी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब सेकंड काउंटर के बारे में बात करते हैं वेदांता। अगर आप सभी को याद हो तो कंटिन्यू ये ऐसा स्टॉक है जिसपे गिरावट में मैंने आपको खरीदने की राय दी है। कंटिन्यू कह रहा हूं कि इस स्टॉक का चार्ट बहुत ही प्रॉमिसिंग है एंड यहां पे मुझे कोई भी दूर दूर तक अभी गिरावट नहीं दिख रही है और जो गिरावट है वो खरीदने के आपके मौके होंगे। 280 तक के मेरे टारगेट थे, आज स्टॉक का जरा हाई देखिए आप 275 का है। पहला टारगेट 280 का है, 285 और 290 तक स्टॉक मुझे लगता है जा सकता है, लेकिन आज के लिए तेजी काफी हो चुकी है। बट स्टॉक चार्ट के अकॉर्डिंग अभी भी बहुत पॉजिटिव है। फ्रेश बाइंग के लिए मैं आपको कहूंगा कि अभी मैं राय नहीं दूंगा, बाकी आप अपने रिस्क के अकॉर्डिंग लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, क्योंकि मेरे तो ऑलमोस्ट टारगेट्स के पास आ गया स्टॉक। तो अब मैं आपको आठ रुपए के लिए खरीदवाऊं और मेरी जो राय चल रही है 255 60 से वही चल रही है भाई, 240 तक खरीदना है, यानी 260 पे खरीदो, 255, 250, 240 का एसएल होगा। अब यहाँ 272 पे अगर 240 का एसएल के लिए कहूंगा मैं आपसे तो मेरे से बड़ा बेवकूफ़ कोई है ही नहीं। एंड अगर आप मेरी राय मान के खरीद रहे हो तो ये भी बहुत ही ज़्यादा गलत है, वो आपका ट्रस्ट है कि आप ले रहे हो, बट इसीलिए मैं आपसे कहूँगा कि अभी मैं आपको फ्रेश एंट्री की राय नहीं दूंगा। बाकी ये स्टॉक मुझे अच्छा लग रहा है। अब इस स्टॉक में जिसके अंदर जिसने भी मेरे कहने से पोजीशन बनाई है, अभी आप अपने एसएल को ट्रेल करके ऊपर ले आए, बट अभी पोजीशन मेरे हिसाब से नहीं काटनी चाहिए। अब आपका एसएल हो जाएगा 265 का क्लोजिंग बेसिस पे। ध्यान दीजिए, क्लोजिंग बेसिस पे आप सीधे 240 से ऊपर लाके 265 कर सकते हैं। ऊपर में अगर कटता भी एसएल तो भी आपको प्रॉफिट हो जाएगा, एंड नहीं कटता है तो ये स्टॉक 280 तक जाने की तैयारी कर रहा है। थर्ड स्टॉक की बात करते हैं हिंडाल्को। इस स्टॉक पे भी कंटिन्यू बुलिश रहा हूं एंड कंटिन्यू का ये स्टॉक भी अभी कंसोलिडेट कर रहा है, यहाँ भी तेजी बनेगी। इनफैक्ट यहाँ एक ब्रेकआउट होने की संभावना है दोस्तों, जैसे जिस लेवल पे अभी ट्रेड कर रहा है इन लेवल्स पे क्लोजिंग आती है तो यहाँ एक ब्रेकआउट होगा एंड जहां पे स्टॉक 460 के लेवल्स आपको इजीली दिखाएगा और ये भी 480 तक की तैयारी कर रहा है। तो फ्रेश एंट्री अगर कोई लेना चाहता है तो वो हिंडाल्को पे ध्यान रखे, हिंडाल्को पे ले, 441 पे चल रहा है, पोजिशनल व्यू रखे, 420 का एसएल रखें एंड स्टॉक में धीरे धीरे करके खरीदारी करें। 440 के तक खरीदें एंड स्टॉप लॉस रखें, सॉरी 420 तक खरीदें, 415 का एसएल रखें ऊपर में स्टॉक 480, 490 तक भी जा सकता है। पोजिशनल व्यू लेते हैं आप तो शॉर्ट टर्म 460 के टारगेट्स होंगे। तो ये मेरी वीडियो पूरे मेटल काउंटर्स के ऊपर, होप आपको वीडियो समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.